तो फ्रेंड्स बिटीय कोकिंग में आपका स्वाह करते हैं तो फ्रेंड्स आज हम आपको आलू और गोवी सबी टेस्टी और अमेजिंग सी सब्जी बनाना पताएंगे तो चलिए इनको हम काट लेते हैं सबसे पहले तो देखिए इस तरीके से हमने इसको काट का रेवी कर ल तो देखिए ओएल हमारा अच्छी से गरम हो चुका है तो इसमें हम जीरे हेट कर रहे हैं जीरे को अच्छी से तड़क देने के बाद में हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची प्याज और लेशन हमने दो प्याज लीय है और 6-7 हरी मिर्ची और कुछ लेशन की कलिया और इस त तृथ इस तरीके से हम लो टू मेडियू फ्लीम पर अच्छे से फ्राई करेंगे तो देखेसा इस तरीके से 2 abs देनया फ्राई करेंगे अब हम खुछ मसाले अज़ाईगे तो देखे इसमें हमने लिय है हमने मसाले लिय यह देखसकते आप एक चमच लाल मिल्च पाउडर, एक चमच नमाक, एक चमच धनिया पाउडर और हल्दी थोड़ी थी, आदा चमच से भी कम और नमक अपने टेस्ट के अकोर्डिंग डाले हैं आप, हमने एक चमच डाला है, और एक मिनिट तक हम इसको इसी तरीके से तेल में फ्राइ करेंगे और उसके बद थोड़ा से पानी डाल कर इसको अच्छे से पकने देंगे मसाली को तो हमें मसाला जब तक पकाना है जब तक इसके उपर इस तरीकी का तेल नहां दिखने लगी तो देखिए 2-3 मिनिट के बाद हमारा मसाला इस तरीकी का हो चुका है तो अमारा मसाला अच्छे से हो चुका है तो इसमें हम ढालेंगे अफ कड़ा हूआ एक टमाटर, इक्डम पका हूआ टमाटर डालना है, कच्छा टमाटर बिल्कुल मठ डालना, पका डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सा टेस्ट आएगा और अब इसको टमाटर को अच्छे से गलने तक हम इसी तरीके से हम पकने देंगे इसको भी हम 2-3 मिनिट तक इसी तरीके से पका लेंगे तो 2-3 मिनिट के बाद आप देख लेंगे इसके टमाटर अच्छे से गल जाएंगे तो देखिए इस तरीके से चलाते हुए इसे भी लोटू medium flame पर हमें पकाना है तो देखिए इस तरीके से हमारे ये टामाटर भी अच्छे से गल जाएंगी तो दोसे तीन मिनिट के बाद आप इनको देखना है तो बहुत ही soft and smooth हो जाएंगे टामाटर तो ये हमारे टामाटर अच्छे से पक चुके हैं तो अब हम इसमें हमारे योकटी हुए सबजी थी वो एड कर देते हैं तो देखिए इस तरीके से हमने ये सारी सबजी को इसमें एड कर दिया है और इसको अच्छे से चलाते हुए mix कर देना है और low to medium flame पर इसी तरीके से हमें इसको पकाएंगे हाई flame हमें बिल्कुल भी नहीं करना है low to medium flame पर हमें सारी सबजी बना कर ट्रेडी कर लेना है तो देखिए इस तरीके से हमने इसको अच्छे से mix कर लिया है आप देख सकते हैं एक्दम perfectly पूरे मसाली में अच्छे से हमारी सबजी mix हो गई है तो हम इसको इसी तरीके से चलाते हुए चार से पांच मिनेट तक low to medium flame पर इसको पकाने के बाद हम इसमें पानी एड़ कर रहे हैं आप पानी अपने according एड़ कर सकते हैं कि आपको कितना पदला रखना है सबजी को तो हम इसको कुछ इस तरीके की सबजी रखेंगे हलकी से गीली और एक्दम सुकी सुकी भी नई आराम से और देखिए इस तरीके से हमने इसमें लगबग 2-3 गिलास हमने इसमें पानी एड़ किया है और अब हम इसको low to medium flame पर इसी तरीके से पकने देखेंगे तो आप देख सकते हैं 2-3 मिनिट के बाद कुछ इस तरीके की हमारी सबजी हो चुकी है और इसको अभी हम और पकाएंगे थोड़ा सा जिससे कीजिए हमारी अच्छे अलू गल जाएंगे और अच्छे से सब चीज गो भी अच्छे से पक जाएगी जब तक हम इसको इसी तरीके से low to medium flame पर पकाते रहेंगे तो फैंस अगर कहीं आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दवाएं जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे तो देखिए यह हमारी सबजी बनकर रेडियो चुकी है तो अब हम इसमें हरा धनिया डाल देती है तो इस तरीके से हमने इसमें हरा धनिया डाला है और फॉपेक्ली यह हमारी सबजी बनकर अच्छे से रेडियो चुकी है तो अब हम इसको अच्छे से mix कर देते हैं तो देखिए इस तरीके से हमें mix कर देना है आप देख सकते हैं इस में साज गोबी भी अच्छे से नज़र आ रही है और आलू भी बिल्कुल भी एकदम से पूटे नहीं है और अच्छे से गल चोके हैं So Thank You